समृद्धि महामार्ग का निर्माण समय पर होने का दावा करते हुए राज्य सरकार की ओर से भले ही पीठ थपथपाई जा रही हो, लेकिन इसका अधिकांश कार्य पूरा होने के बावजूद अब तक जमीन मालिक मुआवजे से वंचित है। इसका उदाहरण उस समय उजागर हुआ जब एक जमीन मालिक की ओर से हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया गया। शुक्रवार को याचिका पर हुई सुनवाई के दौरान याचिका में कुछ सुधार करने के निर्देश याचिकाकर्ता को दिए गए। सुधार होने की सूरत में न्यायाधीश सुनील शुक्रे और न्यायाधीश अनिल किल्लौर ने राज्य सरकार और जिलाधिकारी को नोटिस जारी कर जवाब दायर करने के आदेश जारी किए। याचिकाकर्ता की ओर से पैरवी कर रहे वकील का मानना था कि समृद्धि महामार्ग के लिए याचिकाकर्ता की काफी पहले ही जमीन अधिग्रहित की गई थी, लेकिन अब तक मुआवजे के लिए आदेश जारी नहीं किए गए। इसे लेकर कई बार संबंधित अधिकारी के पत्राचार भी किया गया। इस पर हमेशा ही जल्द मुआवजा मिलने का आश्वासन दिया गया, किंतु अब तक मुआवजे के आदेश नहीं हो पाए हैं। फलस्वरूप मजबूरन हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाना पड़ा है। याचिकाकर्ता बालकृष्ण चिकराम ने याचिका में बताया कि मुआवजे के लिए जिलाधिकारी कार्यालय से भी अनुरोध किया गया था, जिस पर कुछ तकनीकी पेंच होने का हवाला देकर मुआवजे की निधि निश्चित नहीं की गई। अतः प्रतिवादी पक्ष को मुआवजे की राशि निर्धारित कर जल्द भुगतान करने के आदेश देने का अनुरोध अदालत से किया गया। सुनवाई के बाद अदालत ने जिलाधिकारी एवं अन्य को चार सप्ताह में हलफनामा दायर करने के आदेश दिए।